सबी बच्चों का आज हमारे चेप्टर नमबर पाँच के छटे और अंतिम शेशन में सभी का स्वागत है और आप सभी अभी तक की पूरी पढ़ाई करके आए हो और यह जो चेप्टर है ना बहुत इजी और बहुत इंट्रेस्टिंग लगा होगा बहुत सारे क्वेश्चन अमने कर लिये थे क्वेश्चन नमबर दस और उसके बाद के क्वेश्चन अपने को करने है अच्छा जाने से पहले मैंने आपको कहा था कि सारे बच्चे questions को try करेंगे कोशिश करेंगे किया के नहीं किया जब आप try करोगे ना तभी आपको अच्छा समझ में आएगा बच्चो चलो question number 10 दर्साइए कि A1, A2, AN से AP बनती यदि A N नीचे दिया अनुसार परिभाशित है A N परिभाशित किया हुआ है और ये दो प्रकार के दो question दिये हुए है अपने को AP बनानी है बताओ कैसे करोगे सभी लोगे ने बनाई के नहीं बनाई जल्दी बताओ पहला वाला दिया हुआ है ये A N का formula N बराबर 1 रखो N बराबर 1 याने प्रतम पर N बराबर 2 रखा चार दुने 8 और 3 ग्यारा N बराबर 3 रखा 15 AP आगई AP आगई 7 11 15 19 डेश डेश चलते चले जाओ ये मेरी AP आगई इसमें A बराबर 7 है और D बराबर क्या है बच्चों 4 है और फिर उसके बाद इसने पूछा है और प्रत्येक स्थिती में पर्थम 15 पदों का योग ज्याद करना है अब आपको A आ गया D आ गया चलो निकालो चलो फटा फट पंदरवे 15 पदों का योग N बाई 2 2 A N-1 D solve किया यहां मेरे को कभी भी आपको solve करने में ध्यान रखना थोड़ा सा आइडिया है यहां क्या करेंगे 15 बटा दो तो है इसमें क्या करेंगे दो अंदर से common ले लेंगे तो यह बचाएगा साथ प्लस यह साथ गुणा चार ऐसे आप कर सकते हो यहां पर इन्होंने अलग तरीका लगाया इन्होंने क्या किया है सीधे 14 बाहर निकाल लिया common ले लिया तो दो से इसको काड़ दिया यह आगया साथ अंदर बचा एक प्लस चार तो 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 यह अपन प्रैक्टिस करेंगे ना तो calculation भी थोड़ा अपने को कैसे फास्ट करना है गलती नहीं होने देना है यह सब सीखने वाली बात है बस यही mathematics और खुछ भी नहीं है है न अगला question वैसा का वैसा है चलो सभी बच्चे करो फटा फर ए ए एन बराबर 9-5 एन जल्दी से a1 a2 a3 निकाल लो आजाओ a1 a2 a3 a4 आ गया a p आ गई अपनी 4-1-6-11 a बराबर 4 और d बराबर बच्चों-1-4 ऐसे लिखना पड़ेगा तो क्या आएगा माइनस का 5 क्या या बच्चों अब पंद्रा पदों का मान निकालो यस करो यहां मैंने देखो इसमें से 2 कॉमन ले लिया यह 2 आ गया अंदर से यह 4 रहे गया और यह 14 की देखे 7 रहे गया दो से 2 कट गया तो अंदर वाली संक्या मेरे लिए इसी होगी थोड़ी कैलकुलेशन है ना यह नीचे वाला दो भी कट गया और इसी होगी कैलकुलेशन तो एस पंद्रा आ गया मेरे पास क्या गया माइनस तार सो पैसक्ठ कॉश्चन नमबर दस आ जाएगा एक्जाम में तो कर लो के डरने वाली बात नहीं है सभी बच्चे समझ गए हो तो एक बार इसको अपनी रफ कॉपी में करके साइमल्टेनियसली वीडियो पोज करते जाएं और आप इसको अपनी फेर कॉपी में लिखते जाएं क्वेस्चन नमबर ग्यारा यदि किसी एपी के पर्थम एन पदों का योग दिया हुआ है तो इसका पर्थम पद क्या होगा पर्थम दो पदों का योग क्या है दूसरा पद क्या है इसी प्रकार तीसरे दस्वे और एन्वे पद ग्याद की ऐसा क्वेस्चन एग्जाम में आ गया तो बहुत सारे बच्चे उसको गलत कर सकते थोड़ा सा ये अच्छा क्वेस्चन है इसी लिए सारे क्वेस्चन एटेम्ट करवा रहा हूँ इसी लिए अधर वाइस तो क्या होता ना क्लास में बोलतेंगे सर ये दो दो क्वेस्चन कर लीजिए और बाकी ठीक है छोड़ दीजिए बाकी ऐसा ऐसा कर लीजिए एग्जाम में वगिरा लेकिन हम सारे क्वेस्चन कर रहे हैं मैक्सिमम क्वेस्चन कर रहे हैं सभी 100% कि ताकि हमारी प्रैक्टीस में कोई कमी न आ रहा है प्रत्म N पदों का योग दिया हुआ है अपने को 4 N माइनस N अब N बराबर 1 रखोगे S1 आएगा जब S1 आएगा तो यह हो जाएगा 4 माइनस 3 और यह जो S1 है यही प्रत्म पद है क्योंकि अभी तो प्रत्म पद का योग तो बहुत सिंपल है यहां आ गया अपने पास A is equal to 3 जो S1 है N is equal to 1 रखा ठीक है बच्चों अब N is equal to 2 रखते है तो N is equal to 2 रखा तो यह आ गया 4 यानि प्रत्म दो पदों का योग आ गया अगर प्रत्म दो पदों का योग आ गया तो दूसरा पद निकालना है तो क्या करना चाहिए एक दूसरे का माइनस कर दो S2 माइनस S1 करो तो अपने पास आ रहा है जितिये टर्म 1 यानि पहली टर्म अगर अपने पास तीन है तो दूसरी टर्म आगई 1 इससे अपना D निकलेगा अभी तीसरी टर्म और निकाल लेते हैं यह ही से अपी चलो केवल इससे D निकाल दिया वन माइनस 3 है ना वन सेकिंड टर्म में माइनस 3 फर्स टर्म में तो 1 माइनस 3 माइनस 2 मेरा आ रहा डी बताओ बच्चों क्या था ए ए क्या था बच्चों बताओ ए बराबर 3 डी बराबर क्या आ गया माइनस का 2 माइनस का दो चीज आ गई अब क्या पूछ रहा है बताओ अब क्या पूछ रहा है जल्दी जल्दी बताओ अब पूछ रहे दूसरा पद क्या है मुझे निकाल लिया अपन ने वन तीसरे दसव और एनवे पद ज्याद कीजिए, फटा फट निकाल सकते हैं, जैसा चाहिए वैसा निकाल सकते हैं, यहां निकाला हुआ है मालिया A10, तीसरा पद तो वैसे निकल जाएगा, प्रतम पद यह है, दूसरा पद यह है, इसमें माइनस टू जोड़ो तो तीसरा पद, इसमें माइ माइनस वन डी, यह हो जाएगा A प्लस नाइन डी, यह रखा मैली वैल्यू, तो A10 दस वापद आजया, माइनस का पंद्रा, फिर A9 पद पूछ रहा है, A9 पद पूछ रहा है, A और D की वैल्यू रख ली, और यह मेरा क्वेश्चन आया, यह मेरा एंसर आया, समझ में आया के नहीं आया, एक बार वापस से देखो, यह हमको दिया हुआ था, S1 निकला, यही S1, जो है वो A है, प्रतम पद का योग तो प्रतम पद ही हुआ, फिर अपने दूसरा पद निकला, तो 4 आया, दूसरे पद को प्रतम पद से गटा, यह योग है, दूसरे पद तक का योग है ना, उसको अगर पहले से गटाया तो सेकंड वाला पद आया के नहीं आया, यह S2 है, सेकंड पद नहीं है, S2 है, प्रतम दो पदों का योग है, तो यह इसमें अपने निकला तो अपना, यह आ गया 1, फिर अपने जब यह 1 आ गया, तो 1 माइनस रिकर D निकल लिया, जब अगर एक्जाम में आएगा तो गलती नहीं होनी चाहिए, और जिसको समझ में अभी आ गया, एक बार वापस से, इसको समझ के, बिना इसको वीडियो पॉस्ट करके, सारा पूरा वापस से रिराइट कीजिए, और जब अभी प्रशनावली खतम हो जाए, तब इन प्रशनो को फेर कॉपी में आपको प्रॉपर तरीके से नौट डाउन करना है, कॉश्चन नमबर बारा आजी, एसे प्रथम, चालीस धन पुरुनांकों के योग ज्यात कीजिए, जो छे से विवाज्य हैं, बोलो, ऐसे कॉश्चन आएकर क्या करोगे, छे, बारा, अठारा, चे, चो कितना N दे रखा है, 40, N दे रखा है, 40, A दे रखा है, बताओ, A बराबर क्या है, छे, और D बराबर भी 6, अब अपने क्या निकालना है, योग ज्यात करना, निकालना, इजी कॉश्चन, एक्जाम में आएका तो कर लोगे, अभी साथ एक बार बिना देखे करोगे, यस, व very good, करिए सौल, परतम चालीस पदों का योग जो छे से विबाज्य है, ये मेरी सिरीज है, बारा, ये सब सौल करो, फटा फट, उत्तर आना चाहिए, चार हजार नो सो बीस, क्वेश्चन नंबर बारा, मैं बहुत दीरे दीरे और बहुत समझाते हुए आपको चल रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर तेरा आजाए, आठ के प्रतम पंदरा गुणजों का योग ज्याद कीजिए, आठ के प्रतम पंदरा गुणज, आठ, सोला, आठ किया, चोबीश, इसे चलते जाओ, तो यहाँ एन बराबर दे रखा पंदरा, ए बराबर आठ, और डी बराबर भी आठ है, है के नहीं है, यह आगया, एन बराबर पंदरा दे रखा, निकाल लो फट आफट, पंदरा पदों का योग निकाल लो, फंदरा बटा दो, दो इंटो आठ, यह टू ए, प्लस ए, प्लस ए, माइनस बटा दी, यह देखो, पंदरा बटा दो नीचे था, इस दो को उड़ाने के लिए मैंने दिमाग लगाया, बाहर दो कोमन ले लिए, तो अंदर रे गया, आठ, और यह चोदा के देखा साथ रे गया, तो अंदर वाली भी थोड़ा संक्या छोटी हो गई, यह दो से दो मेरा कट गया, तो मेरा एंसर फास्ट आ गया, यह थोड़ी सी होशियारी की बात है, आप लोग अगर ऐसा नहीं करो बाइदवे, तो आप क्या करोगे, आप इसको अंदर वाले को सौल करोगे, फिर इसको पंदरा से गुना करोगे, फिर दो का भाग लगाओगे, तो लंबा चोड़ा काम हो जाएगा, ठीके, एस पंदर के बीच की विशम संख्याओं का योग्याद किजिए, एक, तीन, पाँच, साथ ऐसे करते करते, पचास तक जाना है, तो पचास तो विशम संख्या नहीं, यह सम संख्या है, तो अपने को गुन पचास तक जाना है, ठीके, योग्याद करना कैसे करोगे अब, इसमें एक ल एन नहीं है, एन यानि कुल पद नहीं है, इसलिए अपने को एक बार उन पचास को, उन पचास वे जो संक्या उसका पद संक्या निकालना पड़ेगा, एन के फॉर्मूले से, चलो, ये मेरी आगी सिरीज, ए बराबर वन है, डी बराबर टू है ठीक है, और एल यानि अंतिम पदे गुन पचास, अब मेरे को ये फॉर्मूला एक बार लगाना पड़ेगा, एन निकालने के लिए, ये निकालना पड़ेगा, अगर एन नहीं आएगा, तो मैं नहीं निकाल पा रहा हूँ, तो ये मैंने गुन पचास, इस इकल टू 1 प्लस N माइनस 1D, इसको 68 बटा द तो 2A प्लस N माइनस 1D, यहाँ पर भी मैंने वहीं काम किया, इस दो को काटने के लिए, यहाँ से दो बार निकाल लिया, अंदर बचा 1 प्लस 24, फटा फट काम हो गया, पच्चिस इंटू पच्चिस इगल तो देश, देखो फटा फट, देखो सभी बचे देख लो एक बा निकाल लिया, अंदर बचा, पच्चिस इंटू पच्चिस बच गया, 625 उतर आ गया, ठीके, question number करेंगे, 15, अब थोड़े अलग language वाले question, अभी तक तो single line question, अब समझना भी पड़ेगा, सभी ने किये की नहीं किये, ट्राई की डर गये हैं बताओ, सबने किये, पक्की बात है, ठीके, निर्मान कार्य से संबंदित किसी ठेके में, एक निश्चित तिति के बाद कार्य को विलम से पूरा करने के लिए, जुर्माना लगने का प्रावधान इस प्रकार है, पहले द दिन के लिए 200 रुपे दूसरे दिन 500 रुपे तीसे दिन 300 इस प्रकार प्रत्यक उत्रोतर दिन में जुर्माना अपने से ठीक पहले दिन के जुर्माने से 50 रुपे बढ़ते जाता है एक ठेकेदार को जुर्माने के रूप में कितनी राशी अदा करनी पड़ेगी यदि वह तीस दिन के विलंब में पूरा करता है पहला दिन तो लग गया उसके 200 रुपिया भाईया फिर अगले दिन लगए 250 अगले दिन लगए 300 अगले दिन लगए ऐसे करते करते 30 वे दिन उसका कितना विलंब शुल्क लगेगा कुछ भी नहीं करना तो जोड निकालना इजी यह ए बराबर 200 डी बराबर 50 आन बराबर 30 निकाल लो कोई डरने वाली बात नहीं है ना सबसे पहले अपने बना ली शीरीज ए बराबर दीज दी बराबर दीज एन बराबर देश रखा फॉर्मूले में इसको काड़ दिया यह हो गया पंदरा अंदर वेश चार सो प्लेश ओधा सो पचास पंदरा इंटो अठारा सो पचास 27,000 र किस दिन लेट हो गया था इसलिए फॉर्मूला समझ में आ गया कॉश्चन नमर पंदरा अच्छा है एग्जाम आएगा तो करोगे कॉश्चन नमर आजाईए सोला किसी स्कूल के विध्यार्थियों को उनके समग्र शेक्षिक परदर्शन के लिए साथ नकद पुरसकार देने के लिए साथ सो रुपे की राशी रखी ते रुपे की राशी रखी है साथ सो रुपे की राशी रखी है और पुरसकारों की संख्या इसका मतलब ये साफ दिख रहा है कि S7 बराबर तो है साथ सो और N बराबर है साथ ठीक है यहां तक गाड़ी क्लियर है अब क्या पूछ रहे हैं यदि प्रत्येक पुरसकार अपने से ठीक पहले पुरसकार से 20 रुपे कम हो अच्छा तो इसका मतलब डी भी आ गया डी इकॉल टू माइनस 20 अब क्या चाहिए इसको अब क्या चाहिए अब अपन निकाले इस फोर्मुले को रखके और अपन एक आमान निकाले जब निकाले और एक आमान जब निकल जाएगा तो फिर 20-20 रुपे कम करते जाना अपने साथो पुरसकार की रासी आ जाएगी ठीके आया कुछ समझ में चलो इस सेवन ने देर देर किए डी बड़ाबर आ गया अब मान लो ए को माल लिया पी माल लिया इस ए रख सकते को फरक नहीं पट रहा है ये इस सेवन है साथ बटा दो इसको पर तू यह किए सॉल इदर कोमन ले लिया दो तो ये दो से दो कट गया अब बचा P यानि ए बराबर ए बराबर आ गया मेरा 160 क्या आ गया 160 आ गया तो पहला पुरसकार दूसरा तीसरा चोथा पांचवा छटा और साथवा पुरसकार की राशी आ गई के नहीं आई नहीं आई के आई इसको ए बराबर पी मानो तो भी चलेगा नहीं मानो तो भी चलेगा कोई फरक नहीं पड़ता है इसको ए भी रख सकते हैं पी मेने रख दिया प्राइस के हिसाब से पर्थम पुरसकार अपने निकाल लिया फिर 20-20 रुपे कम करते जाओ वेरी सिंपल क्वाश्चन नमबर सत्रा वीस कोश्चन है अभी डरो मत एक स्कूल के विदियार्थियों ने वायू परदूशन कम करने के लिए स्कूल के अंदर और बार पेड लगाने के बारे में सोचा यह निरने लिया गया कि अपनी कख्षा की संख्या के हिसाब से पेड लगाएगा यानि कक्षा पहली में पढ़ने वाला एक पेड़ लगाएगा कक्षा दूसरी वाला दो लगाएगा तीसरी वाला तीन लगाएगा और ट्वेल्थ वाले बच्चे ट्वेल्थ बारा पेड़ लगाएगे और हर कक्षा के तीन-तीन सेक्षन है पहली वाला एक पेड़, दूसरी वाला दो पेड़, और एक क्लास के तीन-तीन सेक्षन है कुल कितने पेड़ लगेंगे यह मेरी क्लास है, 1, 2, 3, 4, 12 तक है न A बराबर 1, D बराबर 1 और N बराबर 12 ठीक है, अब एक-एक क्लास मालिया एक-एक लगाती है तो S 12 तक का योग, सिंपल बारा बटा दो, 2A प्लस N-1D, इठ्योतर मेरा एक-एक क्लास अगर एक-एक पोदा लगाती है, तो कुल पोदे लग रहे हैं, इठ्योतर और अब उसमें एक-एक क्लास के तीन सेक्शन है, तो इठ्योतर गुणा 3, उत्तर आगया दोसो, 34, कुल पोदे कितने लगेंगे बच्चों, 34, 234 क्वेश्चन नमबर 18 केंद्र A से प्रारंब करते हुए, बारी-बारी से केंद्रों A और B को लेते हुए त्रिज्याओं 0.5 cm, 1 cm, 1.5 cm, 2 cm वाले उत्तर अर्ध व्रतों को खीच कर एक सर्पिल स्पाइरल बनाया गया है जिसके अकरती बताई रखिए, 13 क्रमागत अर्ध व्रतों से बने इस सर्पिल की कुल लंबाई क्या है? वाह, क्या बताए? सबसे पहले तो N बराबर दे रखा 13, ठीक है, और A बराबर है 0.5 है न बच्चों, और D बराबर भी है 0.5, यहां तक तो गाड़ी किलियर है, किलियर है, अब लंबाई पूछ रहा है, एक का आधा सर्किल, एक बना रहा है सर्पिल आधा, जहना A से B में यह आ रहा है 0.5, फिर यहां से ले रहा है 1, फिर यहां से ले रहा है 1, फिर यहां से ले रहा है 1, फिर यहां से ले रहा 2, ऐसे बढ़ते जा रहा है, समझ में आया कि नहीं आया, यहां से गाड़ी स्टाट वी, आधा सेंटीमिटर, यहां से गाड़ी स्टाट वी, एक सेंटीमिटर, यहां स तेरह क्रमागत अर्द व्रत बन रहे हैं क्या बन रहे हैं क्या बन रहे हैं बच्चों अर्द व्रत किसी भी व्रत का व्रत की परीधी क्या होती है बताओ मेरे को कौन बताएगा 2 π.R. क्या होती है? 2 π.R. तो अर्ध वरत की परिदी बता दो, π.R. ठीक है? यहां तक गाड़ी clear? अब मैं सवाल सॉल करूँ. समझ में आ गया? question पहले तो? हाँ. पहले तो बताओ semi perimeter आनि अर्ध वरत का परिमाफ π.R. ठीक है? अब मेरे को निकालना है लंबाई पहले वाले सर आपर? हाई मेरे पास, R मेरे पास 0.5 था तो क्या लिखा है? इसको 5 by 2 लिख सकता हूं? दूसरे वाले सरक्ацион का 205 तीसरे वाले का Image 1.5 तुट 2 अब मेरे पास ab आ गई यह क्या ली प्ट्सक्राइए भी है क्या कि दिस जोरे कुल टेरा A बराबरं एक वरिय। ब़्राबर पाइबा दू और एन बराबर देरा मेरे को योग निकालना है रखो इसे सॉब्सक्राइब में करो solve दो से दो कट गया यहां से छे आ गया तो यह बजिना साथ पाइ तो 13 इन्टयू साथ पाई बाई टू तो यह आ गया 1 հाणवे पाई बाई टू तो इकराणवे बाई टू और 22 बटा साथ पाई की विल्फी रखी काटो इसको तो मेरा आ गया 143 सेंटी मीटर ये मेरा आ गया इसका 113 सेंटी मीटर ये आ गया 143 ठीके कोई शम्मजा आया है कि नहीं आया है बताओ इसमें तो मज़ा आया हो गया इसमें मज़ा आया के नहीं आया पहले बताओ मेरेको L1, L2, L3 फिर मेरे ये सीरीज आ गई फिर मेरे ये आ गया A और D आ गया फिर मैंने इसको S13 निकाल लिया फिर इसको मैंने solve कर लिया 22 बटा 7 रखा और ये मेरा आ गया 143 हाँ आज प्रशनावली और सभी बच्चों को पहली बार लगा कि सर आज तो मज़ा आ गया 18 नंबर कोश्चन तक पहुँच गए चलो 19 भी करते हैं आजो 19 कोश्चन 200 लठो को धेरी के रूप में ये से रखते हैं कि सबसे नीचे वाली पंक्ति में 20 लठे उसके उपर 19 फिर उसके उपर 18 इसे रखा अपने अब ये 200 लठे रखे हैं अपने कुल सबसे नीचे 20 फिर 19 फिर 18 फिर 17 फिर 16 टोटल लठे कितने हैं 200 अब अपने को क्या पूछ रहा है कुश्चन क्या है कि कितनी पंक्तिया है और सबसे उपर पंक्ति में कितने लठे लठे हैं याने की अगर अपन अपी बनाएंगे न बच्चों तो क्या बनाएंगे 20 गुनीज अठारा ऐसे से बनाना है यह तो ओगई ए बराबर आगया अपने 20 और डी बराबर आगया माइनस वन और भूगी और अपने को निकालना ए यैज आपने को निकालना है और यन बराबर निकालना निकल सकते हो कॉस्चन समझ में आया सबसे पहले किसी प्राउब्लम में अपने को ये समझना चाहिए कि ये प्राउब्लम क्या है फिर उसका सॉलूशन निकालते हैं यहां पर मेरा a बराबर 20, d बराबर माइनस 1, s and this मुझे निकालना n फॉर्मूले में रखा, इसको सॉल किया ये n स्क्वेर की एक्वेशन आई, यहां तक मेरी सबसे पहले तो मैं ये क्वाड्रेटिक द्वीगात समीकरन आ गया गवराना नहीं है, रखते जाओ, मस्त उसके बाद मैंने 41, ये 400 है, तो 16 गुणा 25 किया इसका क्या टुकड़े किये, और ये मेरे पास समीकरन आया, तो n बराबर 25 है, या n बराबर 16 भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं, दोनों हो सकते हैं, क्यों भई दोनों कैसे हो सकते हैं, ठीक है, अगर 16 है, तो 16 नमबर पे 5 लठे रहेंगे, n बराबर 16 और लास्ट वाले में उपर ही उपर 5 लठे, और अगर 25 क्रम में जमाएंगे, तो माइनस 4 तो संभा भी नहीं है, अगर 25 पंक्तियां बनाओगे तो लठे ही नहीं है इते तो, इसको हम नहीं मानेंगे, हम कहेंगे कि यह नहीं माना जाएगा, क्या लिखोगे, यह संभाव नहीं है, क्या लिखोगे, इसलिए लिखोगे उत्तर क्या है, कुल 16 पंक्तियां रहेगी, और सबसे उपर वाली में, ए सोला है 5, आया उत्तर, कोई कटिन लगा क्या, बताओ, किसी को कुटिन लगा तो बताओ मेरे को, ये 200 N is equal to इसका formula, ये equation आ गई, इसको solve की, इसके N is equal to 26 आ गए, 16 के एसाब से देखा, 16 बराबर 5 है, 25 के एसाब देखा तो माइनस 4 था, तो अपने को माइनस हो नहीं सकता है, इसलिए अपने मान लिया कि 16 पंक्तियां है, और उपर ही उपर 5 है, लास्ट क्वेश्चन, हाँ, बहुत लंबे आस तो तुमने बहुत मेहनत किये सब बच्चों ने, लास्ट क्वेश्चन, एक आलू दोड़, ये क्या होती आलू दोड़, प्रारंबिक स्थान पर एक बाल्टी रखी है, ये रखी है बाल्टी, जो पहले आलू से 5 किलो मिटर दूर है, ठीक है बई, ये 5 किलो मिटर दूर है, और अन्य आलू एक सीधी रेखा में 3-3 मिटर पे हैं, इस प्रकार 10 आलू रखे गए हैं, अच्छा भई, प्रत्येक प्रतिभागी बाल्टी से चलना प्रारंब करता है, निकरतमालो को उठाता है, वापस बाल्टी में डालता है, दूसरा उठाता है, बाल्टी में डालता है, इस प्रतियोगिता में उसे कुल कितनी बार दोड लगानी पड़ेगी, हमाति वे किकि पहला लुटाया डाला दूसरा लुटाया डाला तीसरा लुटाया डाला कितने लगाने धैसा ब्हाइं है इस से करेंगे भाई यह कौस्च्चन थो ठोड़ा जोड़ार है हम सब को समझ में गया ठीक है भाईया यह मेरा पहले सबसे पहले तुम बनाता हूं मैं एपी पहला पांच पर तीन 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 जोड़ दो तो पांच और तीन आठ और तीन ग्यारा तो मेरा ए बराबर पांच डी बराबर तीन और एन बराबर क्या दे रखा था दस दे रखा था ना एन बराबर जा रहा है और आ रहा है ना दोड़ेगा इधर जाएगा फिर इधर आगा तो बस डबल कर तो very simple तो कुल योग का इस डिस्टेंस का कुल योग निकाला और कुल योग का डबल कर दिया बहुत simple question अपने को लग रहा था बहुत टफ है लेकिन यह बहुत इजी निकला और अपने जितनी डिस्टेंस निकाली ना उसका डबल कर दिया यह मेरी प्रश्नावली खतम होगी आज हम लोगों ने प्रश्नावली 5.3 के सारे सवाल भी कर लिये और आज इस अर्थमेटिक प्रोग्रेशन समानतर शेड़ी का छट्टा और हंतिम सेशन था सरल चैप्टर है लेकिन इसमें सारे कोश्चन अपने को करने है क्योंकि प्रैक्टिस बहुत काम की चीज़े गलती होनी ही नहीं चाहिए सबी बच्चे सवालों को अपने आप करेंगे दुबारा से करेंगे और अपने अपनी फेर कॉपी में करके एकदम पर्फेक्टली करेंगे ओके डियर स्टुडेंट्स तैयारी करते रहिए फिर मिलेंगे नेक्स चैप्टर में ओके